Hello friends, welcome to A twenty four knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे BECIL broadcast engineering consultant India limited की जो वैकेंसी आपकी इनवाइट की गई है वो है आपकी एमटीएस पोस्ट के लिए। और एमटीएस पोस्ट का जो ऑफलाइन फॉर्म है वो आप कैसे फिल कर सकते हैं, या फिर जो भी फर्दर यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म इनवाइट किए गए हैं, जो भी वैकेंसीज इनवाइट की गई हैं, इनका फॉर्म आप कैसे फिल कर सकते हैं, इसके बारे में बात करेंगे। तो फ्रेंड्स, BECIL का एक ही फॉर्म यहाँ पर रखा जाता है और उस फॉर्म के बारे में हम बात करेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं एमटीएस की वैकेंसी के बारे में। तो यहाँ पर फ्रेंड्स चार सौ चौंसठ वैकेंसीज आपकी रहेंगी। टेंथ क्लास पास होना आपका जरूरी है और पहले इसमें एक्सपीरियंस मांगा गया था, पर इसके बाद ये रिवाइज नोटिफिकेशन यहाँ पर इनवाइट की गई है और इस नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग आपको कोई भी यहाँ पर एक्सपीरियंस शो नहीं करना है और दसवीं क्लास पास होना आपका यहाँ पर जरूरी रहेगा। इसके बाद यहाँ पर जो मंथली सैलरी है वो चौदह हजार आठ सौ बयालीस रुपये रहेगी और सबसे इंपॉर्टेंट ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर वैकेंसी है, परमानेंट जॉब नहीं है ईस्ट दिल्ली म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन में। तो यहाँ पर फ्रेंड्स कोई भी टीए या डीए आपको नहीं मिलेगा। साथ में फ्रेंड्स आपको जो ये फॉर्म है जो भी अभी हम फिल करके बताएंगे आपको कि क्या क्या आपको उसमें फिल करना है और ये आपको दिए गए इस एड्रेस पर सेंड करना है और साथ में आपको सेल्फ अटेस्टेड डॉक्यूमेंट भी सेंड करने होंगे। सेल्फ अटेस्टेड मतलब है कि आपका जो भी डॉक्यूमेंट्स है उनकी आपको फोटोकॉपी करनी है और उसके ऊपर आपको साइन करना है और उस साइन को ही फ्रेंड्स यहाँ पर सेल्फ अटेस्टेड कहेंगे। और यहाँ पर क्या क्या डॉक्यूमेंट, तो सबसे पहले एजुकेशनल क्वालिफिकेशन कम से कम टेंथ तो आपको भेजनी ही होगी। वर्क एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट यहाँ नेसेसरी नहीं है, अगर आपके पास है आप शो करते हैं तो आप भेज सकते हैं, नहीं तो आप इसको नेग्लेक्ट कर दीजिए। इसके बाद टू पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ आपको सेंड करनी है, आपका पैन कार्ड, आधार कार्ड ये आपको फिल करना है, ये सेंड करना है। और रजिस्ट्रेशन फीस, अब रजिस्ट्रेशन फीस फ्रेंड्स आप या तो पर्सनली जमा कराएं या फिर डिमांड ड्राफ्ट के थ्रू जमा कराएं। पर्सनली मतलब आप इस एड्रेस पे जाएंगे, आपने जो फॉर्म है, अपने डॉक्यूमेंट्स हैं और साथ में पैसे लेकर, जो कि जनरल ओबीसी पाँच सौ रुपये, S C S T P H ढाई सौ रुपये, तो ये आप पर्सनली जाकर जमा करा सकते हैं। या फिर फ्रेंड्स आप स्पीड पोस्ट के थ्रू भेजेंगे या फिर रजिस्टर पोस्ट के थ्रू भेजेंगे तो आपको डिमांड ड्राफ्ट बनवाना होगा। अब डिमांड ड्राफ्ट कहाँ बनता है, तो फ्रेंड्स आप किसी भी नेशनलाइज बैंक में जाएंगे और वहां पर डीडी या डिमांड ड्राफ्ट का एक फॉर्म मिलेगा, उसको आप फिल करेंगे और उस फॉर्म में फ्रेंड्स आपसे पूछेगा कि किसके लिए आपको बनवाना है, तो broadcast engineering consultant India limited के फेवर में आपको बनवाना है और पेबल एट न्यू दिल्ली पर बनवाना है। तो ये दोनों ही ऑप्शंस इन फेवर ऑफ और पेबल एट, ये आपको उस डीडी के फॉर्म पर मिल जाता है। बाकी आपका नाम हो गया, आप कैसे पैसे जमा करा रहे हैं, सौ सौ के नोट हैं, पचास पचास के नोट हैं, उस तरह के आपको यहाँ पूरा भरना होगा। उसके बाद आप बैंक में जमा कराएंगे, बैंक उसको एक घंटा दो घंटा जितने भी आपसे कहता है उसके अकॉर्डिंग फिर आपको जाना होगा दोबारा से और आपकी जो डीडी है वो आपको बनकर दे दी जाएगी। तो यहाँ पर जैसे ही सैंपल इमेज मैंने आपको गूगल पे सर्च करके दिखाया है, तो सैंपल इमेज आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का डिमांड ड्राफ्ट होता है आपका। और ये डिमांड ड्राफ्ट की जो कॉपी है वो अपने पास आप जरूर रखिएगा, फोटो कॉपी और ओरिजिनल को आप सेंड कर देंगे, क्योंकि अपने पास रिकॉर्ड भी होना चाहिए कि आपने डीडी बनवाई है। तो इस तरह लिए आपको यहाँ पर इसकी जो फोटो कॉपी है वो अपने पास रखनी होगी।
अब यहाँ बात कर लेते हैं इसके एप्लीकेशन फॉर्म के लिए। तो सबसे पहले ये जो ये ऊपर वाला ऑप्शन है जिसमें रजिस्ट्रेशन नंबर, डेट और फीस जो है ये ऑफिस यूज के लिए है। अगर आप ऑफलाइन जमा कराते हैं तो फ्रेंड्स रजिस्ट्रेशन नंबर, डेटेड और फीस आपको दे दी जाएगी, नहीं तो फ्रेंड्स वो आपको बाद में आपको जब कंफर्मेशन मेल या मैसेज भेजेंगे तो आपसे यहाँ पर बता देंगे। बाकी आपको यहाँ पर टेलीफोन नंबर दिया गया है, आप इस टेलीफोन नंबर पर या मेल आईडी पर संपर्क कर सकते हैं। तो कॉन्टैक्ट अस पर भी आप बात कर लीजिएगा अगर आपको कोई भी समस्या, कोई भी क्यूरी है तो। अब यहाँ पर जो ये ऑप्शन दिया गया है यहाँ पर है fill attach recent passport size photograph. तो अटैच आपको यहाँ पर करनी है तो आपकी पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ यहाँ पर आप अटैच कर देंगे एक फोटो। इसके बाद एक फोटो आप सेंड कर सकते हैं एक्स्ट्रा, क्योंकि दो फोटो आपसे यहाँ मांगी गई हैं। इसके बाद है application for the post of, तो आपको यहाँ पर पोस्ट का नाम लिखना है। तो पोस्ट का नाम आपका यहाँ पर क्या है, एमटीएस, तो आपको यहाँ पर एमटीएस लिखना होगा। अगर आप यहाँ पर मिस्टर, मिसेज या मिस जो भी आप सेलेक्ट करना चाहें वो आप कर सकते हैं। आपके नाम की एंट्री करनी है तो कैपिटल लेटर्स आपको यूज करने होंगे। और ये ध्यान रखिएगा, अगर आपका नाम में अगर मान लीजिए फर्स्ट नेम और लास्ट नेम दोनों हैं तो फर्स्ट नेम और लास्ट नेम के बीच में जो एक ब्लॉक है ये आपको ब्लैंक छोड़ना होगा जिससे वो अलग-अलग शो हो। ऐसे ही आपको फादर नेम की यहाँ एंट्री करनी है। फादर नेम में फ्रेंड्स आपके फादर का जो फुल नेम है उसके फर्स्ट नेम और मिडिल या लास्ट नेम में फ्रेंड्स जो भी नाम है उसमें आपको एक एक ब्लॉक का छोड़ जो गैप है वो आपको छोड़ना होगा। इसके बाद है आपकी डीओबी मतलब डेट ऑफ बर्थ, तो आपको यहाँ पर आपका डेट ऑफ बर्थ लिखनी है। मान लीजिए आपकी डेट ऑफ बर्थ 31 मई है तो आप इकतीस तीन एक जीरो पाँच उन्नीस सौ इक्यानवे या उन्नीस सौ बानवे जो भी आप यहाँ लिखना चाहें वो आप लिख सकते हैं। इसके बाद आधार कार्ड नंबर आपका यहाँ पर कंपलसरी रहेगा, तो आपका 12 डिजिट का आधार कार्ड नंबर आप यहाँ पर एंटर करने वाले हैं। एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस नंबर, तो फ्रेंड्स ईसीआईसी नंबर अगर आपके पास है तो आप यहाँ पर दे सकते हैं, नहीं तो आप इसको ब्लैंक छोड़ेंगे। और उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर है पैन नंबर, तो पैन नंबर भी आपका कंपलसरी है। तो आधार कार्ड नंबर और पैन नंबर ये दोनों ही फ्रेंड्स यहाँ पर आपके नेसेसरी रहेंगे, तो ये आपको यहाँ पर फिल करना जरूरी है। अगर पैन कार्ड अभी आपने नहीं बनवाया है तो आप पैन कार्ड भी बनवा सकते हैं और ऑनलाइन सुविधा भी आपकी स्टार्ट हो चुकी है। पाँच से छह मिनट के अंदर ही आपको आपका पैन कार्ड नंबर या ई पैन कार्ड आपको मिल जाता है आपकी मेल आईडी पर। मैं जल्दी ही कोशिश करूंगा आपको वीडियो प्रोवाइड करने की कि आप पैन कार्ड कैसे बना सकते हैं घर बैठे, वो भी बिना किसी की मदद के। इसके बाद कैटेगरी है, तो आपकी जो भी कैटेगरी है, जनरल है, ओबीसी है, एससी, एसटी, पीएच या अदर, तो आप इनमें सेलेक्ट कर सकते हैं। और जनरल को छोड़कर अगर आप कोई भी कैटेगरी यहाँ सेलेक्ट करते हैं तो आपका जो कास्ट सर्टिफिकेट है सेंट्रल का वो आप सेंड कर सकते हैं। सेंट्रल नहीं है उस कंडीशन में ही आप स्टेट का सेंड करेंगे। मैरिटल स्टेटस, आप मैरिड है अनमैरिड हैं, आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। नेशनलिटी फ्रेंड्स आपको इंडियन लिखनी है। रिलीजन आपका जो भी है, हिंदू, मुस्लिम, सिख, जो आपका रिलीजन है वो आप यहाँ पर दे सकते हैं। इसके बाद है आपका परमानेंट एड्रेस, तो कैपिटल लेटर्स आपको यूज करने हैं, आपका पूरा एड्रेस आपको लिखना है। और ये ध्यान रखिएगा एड्रेस के हर एक वर्ड के बाद आपको एक ब्लॉक छोड़ना होगा। जैसे मान लीजिए आपने लिखा यहाँ पर सुभाष नगर, तो सुभाष लिखने के बाद एक ब्लॉक आप छोड़ेंगे और नगर फिर आप यहाँ पर लिखेंगे। तो इस तरह से आपको एड्रेस लिखना है, आपकी सिटी, आपका स्टेट, आपका पिन कोड, तो ये आपको इस सेक्शन में फिल करना होगा। कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस में सेम आपका कैपिटल लेटर्स में रहेगा, तो ये भी आपको सेम अगर आपका एक जैसा है तो आप एक जैसी एंट्री कर दीजिए, अलग अलग है आप दोबारा से इसकी एंट्री कर सकते हैं। तो ये जो सेक्शन है ये आपके एड्रेस का रहने वाला है। अब इसके बाद जो मोबाइल नंबर और मेल आईडी ऑप्शन है ये बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि आगे की जो फर्दर इन्फॉर्मेशन होती है, आपका फॉर्म अप्रूव हुआ है नहीं हुआ उसकी जानकारी है, वो सभी आपको इन पर मिलेगी। तो ईमेल आईडी भी आप कैपिटल लेटर्स में लिखेंगे। आप यहाँ पर दो मोबाइल नंबर प्रोवाइड कर सकते हैं, मिनिमम एक तो कीजिएगा। अगर आपके पास दो हैं तो आप अपने गार्जियन का, पेरेंट्स का, किसी का भी नंबर आप यहाँ पर दे सकते हैं, तो दो नंबर आप यहाँ प्रोवाइड करेंगे। इसके बाद ये पहला जो पेज है आपके एप्लीकेशन फॉर्म का ये कंप्लीट हो जाएगा। सेकंड फॉर्म आपके एजुकेशन या प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन का है। तो यहाँ पर जैसे ये वैकेंसी की अगर बात करें तो टेंथ क्लास पास आपसे यहाँ मांगा है, मतलब दसवीं क्लास पास होना आपका यहाँ पर जरूरी है कम से कम। तो दसवीं क्लास की एंट्री करने के लिए कोर्स नेम या बोर्ड या यूनिवर्सिटी नेम दे सकते हैं। तो कोर्स नेम फ्रेंड्स ऐसा कोई स्पेशल यहाँ पर नहीं है, आप यहाँ पर नॉर्मली टेंथ या एसएससी भी लिख देंगे और एंड लगाकर आप यहाँ पर बोर्ड का नाम जैसे बीएससीआर हो गया या यूनिवर्सिटी नाम या इंस्टीट्यूट नाम, इनमें से कोई भी एक आप लिख सकते हैं। आपका ईयर ऑफ पासिंग कब है, टोटल मार्क्स और मार्क्स ऑब्टेन, आपने कितने नंबर गेन किए हैं ऑब्टेन में आएगा और परसेंटेज आपको लिख देनी है। इसके बाद ट्वेल्थ की अगर आपके पास यहाँ मार्कशीट अवेलेबल है तो कोर्स नेम आपको लिखना है, तो आप यहाँ पर अपनी स्ट्रीम का नेम भी लिख सकते हैं और साथ में बोर्ड का नाम लिखेंगे। सेम आपका year of passing, total marks, marks obtain, percentage आप लिखेंगे। अगर आप ग्रेजुएशन शो कर रहे हैं तो ग्रेजुएशन की आपकी जो यहाँ पर स्ट्रीम है B A, B com, B S C, B tech और उसके बाद आपके यूनिवर्सिटी का नाम, सेम आपकी यहाँ पर एंट्री आपको करनी है। पीजी डिग्री, डिप्लोमा या इसके अलावा कोई भी क्वालिफिकेशन आपके पास है, अगर आप आठवीं भी शो करना चाहते हैं मान लीजिए किसी वैकेंसी के लिए, तो आप आठवीं भी यहाँ पर लिखकर उसकी डिटेल शो कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पर इस सेक्शन में आपकी जो भी एजुकेशन या प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन है वो आपको शो करना है और इससे रिलेटेड जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं उसकी सेल्फ अटेस्टेड कॉपी आपको सेंड करनी होगी। इसके बाद है यहाँ पर वर्क एक्सपीरियंस ऑप्शन। तो यहाँ पर देखिए कोई भी एक्सपीरियंस आपसे नहीं मांगा है, सिंपली टेंथ पास मांगा है, आप इसको ब्लैंक छोड़ सकते हैं। पर बात करें अगर किसी अदर वैकेंसी की जो कि BECIL में निकली गई है, अगर उसमें कोई एक्सपीरियंस मांगा है तो आपका जो डेजिग्नेशन है, मतलब पोस्ट का नाम या पद का नाम, वो आपको देना है। आपकी ऑर्गेनाइजेशन, किस ऑर्गेनाइजेशन, किस संगठन, किस कंपनी में आप काम करते हैं उसका नाम आपको देना है और कब से कब तक आपने काम किया। अब मान लीजिए आपने मल्टीपल कंपनीज में काम किया है तो मल्टीपल्स के लिए आपको पांच ऑप्शंस दिए गए हैं। अगर मान लीजिए पांच से ज्यादा भी कंपनीज में आपने काम किया है तो आप एक्स्ट्रा सीट जो है, एक्स्ट्रा पेपर, व्हाइट पेपर आप लेंगे, सेम ऐसा बॉक्स आप यहाँ बनाएंगे और उसके बाद सेम उसमें एंट्री करेंगे। तो ये तब होगा जब आपकी पांच से ज्यादा कंपनीज में अगर आपके पास वर्क एक्सपीरियंस है, बाकी आपका पांच में आ जाएगा, नहीं है आप इसको ब्लैंक छोड़ सकते हैं। अब यहाँ पर जो जो डेट आप यहाँ एंटर करेंगे तो आप काउंट करेंगे कितना आपको एक्सपीरियंस हो चुका है टोटल, तो टोटल एक्सपीरियंस के आप एंटर यहाँ कर सकते हैं।
इसके बाद है रेफरेंस नेम। तो रेफरेंस में फ्रेंड्स किन्हीं भी दो पर्सन्स के रेफरेंस आप देंगे तो सीरियल नंबर एक और दो आप यहाँ पर देंगे, रेफरेंस का नाम देंगे, उनका एड्रेस देंगे और कॉन्टैक्ट नंबर देंगे। अब जो ये रेफरेंस है वो कोई भी हो सकता है, आपका दोस्त हो सकता है, आपका रिलेटिव हो सकता है, आपका पड़ोसी हो सकता है, आपका जो है घर के मेंबर के अलावा जो भी आप रेफरेंस देना चाहें उनका दे सकते हैं। जरूरी नहीं है वो BECIL में काम करते हो, जरूरी नहीं है वो गवर्नमेंट कर्मचारी हो, वो कैसे भी हो, अगर गवर्नमेंट कर्मचारी है अच्छी बात है, प्राइवेट कंपनी में काम करते हैं तो भी सही बात है। तो आप जो भी यहाँ पर जिनका भी रेफरेंस देना चाहें वो दे सकते हैं, बस वो ये गारंटी लें कि वो आपको जानते हैं पर्सनली, बस इतनी सी जानकारी के लिए वो जाते हैं, बाकी इसका कोई भी फर्क नहीं पड़ता है, आप किसी का भी नाम यहाँ दे सकते हैं। इसके बाद है लैंग्वेज नोन का ऑप्शन। तो यहाँ पर देखिए आपको तीन ऑप्शंस मिलते हैं, पहला, दूसरा और तीसरा। आप मान लीजिए हिंदी जानते हैं, हिंदी लिखिए, रीड, स्पीक और राइट पर क्लिक कीजिए या टिक कीजिए। इसके बाद आप इंग्लिश जानते हैं तो रीड, स्पीक, राइट पर क्लिक कीजिए। तो ऐसे ही अगर आप तीन लैंग्वेज तक जानते हैं आप एंट्री कर सकते हैं, कम से कम एक लैंग्वेज की एंट्री आप जरूर कीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर है please attach self attested photocopies of following documents. तो यहाँ पर जो डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट दी गई है, जैसे एजुकेशनल या प्रोफेशनल सर्टिफिकेट, टेंथ का certificate, caste certificate, work experience certificate, PAN card, Aadhaar card, EPF या ईसीआईसी कार्ड, जो इनमें से आप कोई पे भी अगर मान लीजिए आप एलिजिबल, जैसे मान लीजिए एजुकेशन सर्टिफिकेट आप लगा रहे हैं, आप इस पर टिक कर देंगे। टेंथ सर्टिफिकेट लगा रहे हैं इस पर आप टिक कर देंगे। कास्ट सर्टिफिकेट लगा रहे हैं तो आप इस पर टिक कर देंगे। पैन कार्ड, आधार कार्ड पर टिक कर देंगे। तो जो जो डॉक्यूमेंट्स आप सेंड करेंगे उस पर आप टिक करेंगे। और इसके बाद फ्रेंड्स सेल्फ अटेस्टेड मतलब मैंने पहले भी बताया आपको, साइन आपको करना होगा और जो साइन आप इस डॉक्यूमेंट पे करेंगे वही साइन आपको यहाँ पर करना होगा। आपका ये फॉर्म कंप्लीट हो चुका है। अब ये फॉर्म कंप्लीट जैसे ही आपका हो जाएगा, आप इसके बाद यहाँ पर जो दिएगा एड्रेस है इस पर आप सेंड कर देंगे और साथ में आपको अटैच करना है डीडी मतलब डिमांड ड्राफ्ट। तो डिमांड ड्राफ्ट भी आपको अटैच करना है और डिमांड ड्राफ्ट लगाने के बाद आप इसको सेंड कर सकते हैं। लास्ट डेट इसकी 15 जून 2020 है। अगर इसमें आप आवेदन करना चाहते हैं तो आप आवेदन कर सकते हैं। अब बात आती है कि वैकेंसी कैसी है ये, तो फ्रेंड्स वैकेंसी कॉन्ट्रैक्ट बेस पे है। अब ओरिजिनल है, फर्जी है, कई लोगों को ये फर्जी लगती है, कई लोगों को ओरिजिनल लगती है। तो आप चाहें तो अप्लाई कीजिए, आप चाहें तो अप्लाई ना कीजिए, वो आपके ऊपर डिपेंडेड है। मैंने आपको यहाँ बता दिया है कि ऑफिशियल वेबसाइट पर यह वैकेंसी अवेलेबल है, आप चाहें तो अप्लाई कीजिए, नहीं चाहें तो आप इसको रहने भी दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैंने आपको यहाँ पर सभी डिटेल बता दी है। BECIL की वैकेंसी जो कि broadcast engineering consultant India limited की वैकेंसी है। अगर इसके बारे में मैंने आपको जो भी डिटेल बताई है, अगर आपको पसंद आई है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए और बाकी की जानकारी के लिए देखते रहिए A24 knowledge and last thanks for watching.